Good evening students, start करेंगे हम आज का टॉपिक और आज का टॉपिक है हमारा RESPIRATIONINPLANTS। सो, क्या होता है रेस्पिरेशन, उसके बारे में और क्यों ज़रूरत है रेस्पिरेशन की, तो उसके बारे में हम बात करेंगे। हमारी जितनी भी लाइफ प्रोसेस है वो हमें उसमें एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है और वो एनर्जी की रिक्वायरमेंट हमारी कहाँ से पूरी होती है? फूड से, फूड के ब्रेकडाउन से। So all the energy, all the energy required for life processes, जितनी भी हमारी लाइफ प्रोसेसेस होती हैं, जितनी भी हमारी बॉडी में जो प्रोसेस होती हैं, उन सब के लिए हमें life processes is obtained by oxidation. Oxidation मतलब breakdown, oxidation of macromolecules. अब ये मैक्रोमोलिक्यूल्स कौन से हैं? ऑक्सीडेशन मतलब ब्रेकडाउन, ऑक्सीडेशन का मतलब है यहाँ पर ब्रेकडाउन ऑफ फूड, ठीक है। ऑक्सीडेशन का मतलब है ब्रेकडाउन ऑफ फूड, ऑक्सीजन के साथ फूड का ब्रेकडाउन होगा। कौन से फूड का? मैक्रोमोलिक्यूल्स, जिसको हम बोलते हैं फूड, वो macro, macromolecules that we call food, जिसको हम बोलते हैं that we call food. अब वो मैक्रोमोलिक्यूल्स कोई भी हो सकते हैं हमारे, कार्बोहाइड्रेट्स, हम कार्बोहाइड्रेट भी खाते हैं, प्रोटीन्स भी खाते हैं, फैट्स, कुछ भी हो सकते हैं। यानी हमारे बॉडी को एनर्जी की रिक्वायरमेंट है और ये एनर्जी हमारे अपनी सारी बॉडी की लाइफ प्रोसेस को कंप्लीट करने के लिए वो हमें कहाँ से मिलती है? फूड के ऑक्सीडेशन से। और वो फूड क्या है, हम जो भी लेते हैं, चाहे वो कार्बोहाइड्रेट हो, प्रोटीन्स हो, फैट्स हो, उनका ऑक्सीडेशन होगा जिससे हमारे को एनर्जी मिलेगी, ठीक है। तो इसी के बारे में इस चैप्टर में हम बात करेंगे। थोड़ा सा introduction के बाद, जो आपको पता है कि जो ग्रीन प्लांट्स हैं वो ग्रीन प्लांट्स फोटोसिंथेसिस के थ्रू, फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस हमने इससे पहले पढ़ी है। तो फोटोसिंथेसिस में क्या करते हैं, अपना फूड बनाते हैं। वो फूड बनाते हैं यानी, आ, जो लाइट एनर्जी है उसको ट्रैप करते हैं, लाइट एनर्जी को केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं। और ये जो केमिकल एनर्जी है ये बॉन्ड्स के फॉर्म में किसके अंदर रहती है, यानी उन्होंने लाइट एनर्जी को ट्रैप किया, किसने? ग्रीन प्लांट्स ने या प्ला-, प्लांट के ग्रीन पार्ट्स ने, जहाँ पर क्लोरोप्लास्ट होता है वहाँ पर जो ये प्रोसेस स्टार्ट होती है। ये हमने पूरा डिटेल में पढ़ लिया है, तो खाली introduction में आपको दे रही हूँ कि लाइट एनर्जी को ट्रैप करते हैं, केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं और केमिकल एनर्जी में ये बॉन्ड्स के फॉर्म, बॉन्ड्स के फॉर्म में ये प्रेजेंट होती है, किसमें? केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर दिया, तो ये किसमें स्टोर हो गई? Stored in the, light energy को कन्वर्ट किया केमिकल एनर्जी में, that is stored in the, that is stored in the bonds of, कौन से? बॉन्ड्स ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स। हम बेसिकली कार्बोहाइड्रेट को सबसे पहले लेते हैं जो हमारा प्रेफरेबल होता है। Carbohydrates like glucose, sucrose and starch. यानी ग्रीन प्लांट ने फोटोसिंथेसिस किया, ये लाइट एनर्जी को केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट किया और ये केमिकल एनर्जी के जो है वो केमिकल एनर्जी में जो है वो स्टोर हो जाता है बॉन्ड्स के फॉर्म में, किसके अंदर, carbohydrates like glucose, sucrose, starch. अब बेसिकली करना क्या है हमको, इन बॉन्ड्स को ब्रेक करना है। ये जो कार्बन कार्बन बॉन्ड्स हैं, आपको पता है कि जो हमने ग्लूकोज बनाया था C six H twelve O six, इस किसको कार्बन डाइऑक्साइड को यूज़ करके, इस कार्बन डाइऑक्साइड से कार्बन डाइऑक्साइड को हमने जोड़ करके सिक्स सी ओ टू को हमने लिया था, इस सिक्स सी ओ टू को यूज़ करके हमने C six H twelve O six बनाया था। तो बेसिकली हमने कार्बन कार्बन बॉन्ड को जोड़ा था, सिक्स कार्बन को यहाँ पर हमने जोड़ा था, ठीक है। तो हमने इनको अब क्या करना है, फोटोसिंथेसिस में तो हम जोड़ रहे हैं। फोटोसिंथेसिस कौन सी प्रोसेस है, एनाबॉलिक प्रोसेस। एनाबॉलिक मतलब सिंथेसिस वाली प्रोसेस, जहाँ पर कोई चीज़ बनाई जा रही है, तो ये कहलाती है एनाबॉलिक प्रोसेस, ठीक है। अब यहाँ पर क्या कर रहे हैं हम, इन्हीं बॉन्ड को हमने ब्रेक करना है और ब्रेक करके इसमें से एनर्जी को रिलीज कराना है, ठीक है। इसमें से हमने एनर्जी को रिलीज कराना है, इन बॉन्ड्स को धीरे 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 ब्रेक करके वापस से हमें कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर बनाना है। यानी हम देखें तो फोटोसिंथेसिस और respiration बिल्कुल एक दूसरे का अपोजिट प्रोसेस हो गया। कैसे, आप देखो कार्बन डाइऑक्साइड प्लस वाटर, इसको यूज़ करके हमने बनाया था C six H twelve O six plus O two, ठीक है। हमने इसको बैलेंस नहीं किया अभी, six C O two plus six H two O gives C six O two, ठीक है। तो यहाँ पर सिक्स ओ टू, ठीक है। तो ये जो है देखो, ये तो हो गई हमारी, यहाँ पर किसकी प्रेजेंस में होती है, सनलाइट और क्लोरोफिल। तो ये प्रोसेस कौन सी है हमारी, ये हो गई हमारी फोटोसिंथेसिस, ठीक है। अब देखो, अब respiration के अंदर क्या होगा, इस फूड का ब्रेकडाउन करना है। ये जो फूड बना है, जो ग्लूकोज बना है, इसका हमें ब्रेकडाउन करना है। अब देखो क्या होगा respiration में, C six H twelve O six plus O two. अब इसका ब्रेकडाउन किसमें होगा, carbon dioxide, water plus energy. तो देखो यहाँ पर जो हमारा रॉ मटेरियल था, तो यहाँ पर ये रॉ मटेरियल था, ये प्रोडक्ट था। अब यहाँ पर ये जो प्रोडक्ट था, ये हमारा यहाँ पे रॉ मटेरियल हो गया और बन गया प्रोडक्ट। जो हमने बनाया था, यहाँ पे यूज़ किया था, वापस हमने रिलीज कर दिया respiration की प्रोसेस से, यानी वापस इसको ब्रेक डाउन कर दिया। इसको ब्रेक डाउन वाली प्रोसेस कौन सी कहलाती है, CATABOLICPROCESS. यहाँ पे हमने कार्बन डाइऑक्साइड, इसको हमने बैलेंस नहीं किया अभी, खाली आपको बता रही हूँ मैं, कार्बन डाइऑक्साइड वाटर एनर्जी रिलीज होती है। और ये जो प्रोसेस होती है वो कहाँ होती है, देखो जो फोटोसिंथेसिस है वो तो आपको पता है कि ग्रीन पार्ट जहाँ पर क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट है वहीं पर होती है, पर ये जो ब्रेकडाउन वाली प्रोसेस है ये एकदम से इमीडिएटली नहीं होती है, ये स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस होती है, यानी स्टेप बाय स्टेप चलती जाती है।
टेन स्टेप में, ट्वेल्व स्टेप में ऐसे कंप्लीट होती है। और कहाँ कहाँ होती है? साइटोप्लाज्म एंड माइटोकॉन्ड्रिया। साइटोप्लाज्म में और माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर ये प्रोसेस होती है कंप्लीट, जहाँ पे फूड का ब्रेकडाउन होगा और एनर्जी रिलीज होगी। वो जो energy step by step release हो रही है, उस एनर्जी को जो है वो एकदम से ऐसे हम फ्री नहीं छोड़ सकते, उसको हम किस में स्टोर करते हैं, जैसे एटीपी। एटीपी के फॉर्म में होती है वो एनर्जी, जिसको हम energy currency of the cell भी बोलते हैं। Energy currency of the cell, energy currency of the cell. जो एनर्जी निकलती है वो हमारी स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस होती है और जिसको जो एटीपी के फॉर्म में होती है, और इसको हम energy currency of the cell कहते हैं। एक ही बारी में नहीं निकलती है, स्टेप बाय स्टेप करके प्रोसेस है पूरा। आप पढ़ोगे आप इसको कि कैसे ब्रेकडाउन होगा, कहाँ पर हो रहा है, साइटोप्लाज्म एंड माइटोकॉन्ड्रिया में। सो ये जो ब्रेकडाउन वाली प्रोसेस है इसको हम बोलते हैं cellular respiration. ये जो ब्रेकडाउन वाली प्रोसेस हो रही है, ये वाली प्रोसेस जहाँ पर ये ब्रेकडाउन हो रहा है, इसके अंदर CATABOLICPROCESS हो रही है, इसको हम बोलते हैं cellular respiration. Cellular respiration क्योंकि सेल के अंदर हो रहा है। रेस्पिरेशन मतलब oxidation of food, breakdown of food. तो अब ब्रीथिंग क्या होता है? सो ब्रीथिंग क्या है? ब्रीथिंग के अंदर खाली गैसियस एक्सचेंज होता है, गैसियस एक्सचेंज होता है ब्रीथिंग के अंदर। यानी अब यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि कई बच्चों को ये डाउट होता है कि प्लांट्स जो हैं वो रेस्पिरेशन यानी ब्रीथिंग की प्रोसेस में कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और ऑक्सीजन बाहर निकालते हैं। ये रॉन्ग है। प्लांट्स भी ब्रीथिंग में, प्लांट्स भी जो ब्रीथिंग होता है, जो गैसियस एक्सचेंज होता है, जो गैसियस एक्सचेंज होता है उसके अंदर ऑक्सीजन लेते हैं इन अंदर और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकालते हैं। ये बात आपको ध्यान रखनी है। कई बच्चों को ये बात पता नहीं होती है, वो ये सोचते हैं कि प्लांट्स कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, ऑक्सीजन बाहर निकालते हैं। ऑक्सीजन तो फोटोसिंथेसिस का बाय प्रोडक्ट है, ये देखो यहाँ पे बन रही है फोटोसिंथेसिस में, और रेस्पिरेशन की प्रोसेस में कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और एनर्जी निकल रहा है। तो प्लांट्स जैसे हम लोग ऑक्सीजन लेते हैं, ऐसे ही प्लांट्स भी ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकालते हैं, और इसी कार्बन डाइऑक्साइड को फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस में यूज़ करके फूड बनाते हैं। तो दिन के टाइम में प्रोसेस चलती है, पर रात के टाइम क्योंकि फोटोसिंथेसिस नहीं होती है, सिर्फ ये रेस्पिरेशन करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर एनर्जी रिलीज करते हैं, सो ये कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकालते हैं, इसीलिए बोलते हैं कि रात को पेड़ों के नीचे नहीं सोना चाहिए। ठीक है, तो ये दो डाउट आपके क्लियर होने चाहिए कि प्लांट्स भी ऑक्सीजन लेते हैं रेस्पिरेशन में और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकालते हैं, और ये जो ब्रेकडाउन वाली प्रोसेस है इसको हम बोलते हैं cellular respiration. जो ऑक्सीजन लेते हैं कार्बन डाइऑक्साइड निकालते हैं, ये हमारा गैसियस एक्सचेंज है। किससे होता है, कैसे होता है, वो भी हम आगे पढ़ेंगे।
ठीक है। और जिस सब्सटेंस का, ठीक है, जिस सब्सटेंस का ब्रेकडाउन होता है, मान लो यहाँ पे कार्बोहाइड्रेट है, कार्बोहाइड्रेट में मान लो ग्लूकोज का ब्रेकडाउन हो रहा है, तो जो भी सब्सटेंस का ब्रेकडाउन होता है, जो भी सब्सटेंस का ब्रेकडाउन होता है, उस सब्सटेंस को हम क्या बोलते हैं, RESPIRATORYSUBSTRATE. RESPIRATORYSUBSTRATE. जो भी सबस्ट्रेट का ब्रेकडाउन करना है हमने, वो कहलाते हैं हमारे RESPIRATORYSUBSTRATE. वो कुछ भी हो सकता है, वो ग्लूकोज भी हो सकता है, वो आ, हमारा आ, प्रोटीन्स भी हो सकते हैं, फैट्स भी हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है। जो भी हमारा सबस्ट्रेट का ब्रेकडाउन हो रहा है वो हमारा कहलाता है RESPIRATORYSUBSTRATE. ठीक है। सो यहाँ पर बेसिकली हम क्या पढ़ने जाएंगे, cellular respiration कैसे होता है, कैसे हम ग्लूकोज को जो है वो कन्वर्ट करते हैं, ब्रेकडाउन करते हैं, इसके कार्बन कार्बन बॉन्ड्स को ब्रेक करते हैं, और ये एंजाइम की वजह से पॉसिबल हो पाता है क्योंकि ये बहुत लंबी प्रोसेस है, एंजाइम्स इसमें हेल्प करते हैं जो हमारी प्रोसेस चलेगी और ये CATABOLICPROCESS चलाती है। तो आपको ये समझ में आया होगा। इसके बाद हम पढ़ेंगे कि प्लांट्स के अंदर कैसे जो गैसियस एक्सचेंज होता है, कौन-कौन से पार्ट उनमें इन्वॉल्व होते हैं, उसके अंदर कोई स्पेशल रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स हैं या नहीं हैं। तो ये introduction था, तो आपको ये समझ में आया होगा। So thank you, thanks for watching, please like, subscribe and share.